How to remove sun tan, कैसे अपने स्किन को सन डैमेज से बचा सकते हैं, ये सारे क्वेश्चन आपके दिमाग में ज़रूर आते होंगे। तो सही वीडियो आप देखने जा रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं बताऊंगी नेचुरली कैसे आप ट्रीट कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं। So hello guys, welcome back to my channel Divya from divsmoda. तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेमेडी। सबसे पहले हमें चाहिए दो चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा हो तो बहुत ही अच्छा है, नहीं हो तो कोई भी चावल क्रश करके उसे आप बना सकते हो इसका। एंड then उसके बाद हमें चाहिए आलू, जो सबके घर में अवेलेबल होता है, उसे आपको पेस्ट बना के उसका जूस निकाल लेना है। And two to three tablespoon आपको उसमें मिला लेना है। उसके बाद हमें चाहिए हनी। हनी जो होता है बहुत ही ज़्यादा स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है, तो हमें वन से one and half tablespoon honey लेना है और इसे अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। एक लम्प फ्री पेस्ट बना लेना है ताकि ये आप स्किन पे अपने एक लेयर लगा सको। आपको अपने पूरे स्किन पे जहाँ जहाँ डार्क स्पॉट्स लग रहा है, आपको पिगमेंटेशन लग रहा है, आपके लग रहा है sun tan हो चुका है, वहाँ वहाँ पे आप लगा सकते हो। इसे पूरे बॉडी में भी आप अप्लाई कर सकते हो।
तो एक इवन लेयर लगा लेना है, 15 मिनट्स तक उसको ड्राई होने के लिए छोड़ देना है। एंड then हाथों से सर्कुलर मोशन में स्क्रब करते हुए सारे फेस से पैक को निकाल देना है एंड नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है।
सो, जानते हैं इसके बेनिफिट्स क्या क्या है। तो पोटैटो जूस जो है वो टैनिंग को अब्जॉर्व कर लेता है एंड जो जो भी स्पॉट्स है, डार्क स्पॉट्स है, उसको एलिमिनेट करता है, आपके स्किन से रिमूव करता है। एंड जो चावल का आटा है वो नेचुरल स्क्रब का काम करता है, जिसकी वजह से आपके स्किन से जो भी डेड सेल्स है वो रिमूव हो जाते हैं। एंड हनी जो है वो आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, नरिशमेंट देता है। सो, इस रेमेडी को आप वीक में टू टाइम्स अप्लाई कर सकते हो। ज़्यादा टैनिंग है तो थ्री टाइम अप्लाई करो, बहुत ही अच्छा रेमेडी है और ये आपके स्किन को बहुत ही अच्छा नरिशमेंट देता है, सॉफ्टन करता है स्किन को एंड सारे डेड सेल्स को रिमूव करके एक glowing skin देता है। एंड कोई भी पैक लगाने के बाद आपको अपने स्किन को मॉइस्चराइज़ करना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो कोई भी माइल्ड सा मॉइस्चराइज़र अपने स्किन पे अप्लाई कर लेना है एंड then इसके बाद you are good to go. So इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल पे आते रहना। वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much guys, bye bye, take care.